भारतीय न्याय संहिता यानी कि वो बिल जो कि आईपीसी को रिप्लेस करने वाला है इंडियन पीनल कोड, इसके अंदर कौन कौन से नए प्रोविजन, कौन कौन से नए ऑफेंसेस को यहाँ पे लाया गया है, इस वीडियो के अंदर हम लोग ये डिस्कस करेंगे। अब आप मुझसे पूछोगे सर ये इंपॉर्टेंट किस तरीके से है? इंपॉर्टेंट ये इसलिए है बिकॉज यहाँ पर ये चीज पार्लियामेंट्री कमेटी में तो गई है, लेकिन इसमें ज्यादा चेंज आएगा नहीं। एग्जैक्टली यही चीजें जब नया भारतीय न्याय संहिता एज अ लॉ बन के आ जाएगा ना, तब वो कानून की किताब के अंदर मौजूद होगा एज अ पीनल ऑफेंस। तो आपको उन ऑफेंसेस के बारे में पता होना चाहिए। और उसके साथ में जब आप CLAT और AILET का एग्जाम इस बार देने जा रहे हो, चाहे आप AIBE का एग्जाम भी क्यों नहीं देने जा रहे हो, उसके अंदर there is a very very good chance कि आपसे डायरेक्टली पूछ लिया जाए कि ये जो पर्टिकुलर आपका ऑफेंस है ये एग्जैक्टली है क्या, इसके बारे में भाई थोड़ा बता दो, इसके अंदर मेरे को एसेंशियल्स बता दो। तो इसी चीज को ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए। हम लोग पूरी बात यहाँ पे करने वाले एक एक चीज की। आपको इसके अलावा कोई और किताब, कोई और बुक, कुछ भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी इस पर्टिकुलर टॉपिक के लिए। बाकी इसके अलावा जो आपका इंडियन एविडेंस एक्ट और आपका सीआरपीसी जो है उसके अंदर जो रिप्लेसमेंट आपके नए प्रोविजंस आए उसके लिए भी मैं यहाँ पे सेपरेट वीडियो लाऊंगा, ठीक है। तो उसके लिए Sambhav Law के चैनल को सब्सक्राइब करिए। और उसके साथ में अगर मान लीजिए आप इस बार CLAT PG एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो केवल 4899 में हम लोग आपका पूरा का पूरा सिलेबस यहाँ पे रिकॉर्डेड लेक्चर फॉर्मेट में कंप्लीट करवा रहे हैं। हमारी फैकल्टी सारी की सारी एलयू क्वालिफाइड, बढ़िया नेट क्वालिफाइड है। उसके अलावा आपका जो भी 70 मॉक पेपर्स प्लस 50 लैंड आपके, जो आपके सब्जेक्ट वाइज मॉक पेपर्स है वो भी रहेंगे। और उसके अलावा आपके रिसेंट लैंडमार्क केसेस भी हम लोग आपको पूरा कवर करके देंगे। तो अगर आपको एनरोल करना है 4899 में, आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। अब यहाँ पे जो नए नए प्रोविजंस आए हैं उनको एक एक करके हम लोग चलिए ओवरव्यू लेते हैं और देखते हैं उसके आगे डिटेल में कि क्या क्या इसमें दिया है। सबसे पहला प्रोविजन है abetment outside India for offence in India. इसका मतलब क्या है कि कोई भी ऑफेंस का अबेटमेंट अगर इंडिया के बाहर बैठे आप कर रहे हो तो उसके लिए आप इंडिया में लायबल रहोगे। इसको मैं अभी डिटेल में पूरा समझाऊंगा। उसके बाद sexual intercourse by employing deceitful means etcetera, ये पूरा आपका एक नया कैटेगरी ऑफ ऑफेंस बनाया गया है, उसको हम लोग अच्छे से डिस्कस करेंगे। फिर आपका गैंग रेप जो है उसके अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चेंज किया गया है, उसको हमें देखना है। इसके बाद हायरिंग, एम्प्लॉइंग और engaging a child to commit an offence, इसको पूरे को एक नया डेफिनेशन दिया गया है कि किस तरीके से ये अब एक आपका पीनल प्रोविजन है, कैसे आप इसके लिए पाए जाओगे यहाँ पे गुनहगार, पूरा बताया गया, इसको पूरा देखेंगे। फिर पनिशमेंट फॉर मर्डर, मर्डर के पनिशमेंट पे यहाँ पे चेंजेस लाए गए हैं, कैसे क्या है वो देखना पड़ेगा। यहाँ पे पूरा सेक्शन तो नहीं ऐड हुआ है, बट एक पार्ट उसका सब क्लॉज ऐड हुआ है, उसको हमें देखना है। फिर कॉजिंग डेथ बाय नेग्लिजेंस, ये एक आपका ऐसा है जो कि अभी एक पूरा नया यहाँ पे एक सब क्लॉज ऐड हुआ है, वो हमें देखना है। ये जो दोनों है ये सब क्लॉजेज है। उसके बाद ऑर्गेनाइज क्राइम, ये पूरा एक नया ऑफेंस है। पेटी ऑर्गेनाइज क्राइम और ऑर्गेनाइज क्राइम इन जनरल, ये पूरा एक नया ऑफेंस है।
ऑफेंस if terrorist act कि क्या होता है टेररिस्ट एक्ट, उसका डेफिनेशन वगैरह सब कुछ। फिर acts endangering sovereignty, unity and integrity of India, और attempt to commit suicide to compel और रिस्ट्रेंट लॉफुल पावर, और एक आपका स्नैचिंग का भी इसमें मैंने मेंशन नहीं करा है, ये होंगे। तो इन प्रोविजंस को आप एक एक करके हम लोग देखना शुरू करते हैं लाइन बाय लाइन। सबसे पहला है आपका abetment outside India for offence in India. इसमें देखिए होता क्या है, ये आपका बिल के अंदर फोर्टी एट्थ सेक्शन में, अगर आपको उसको डिटेल में पढ़ना है आप जा सकते हो। इसमें ये बोला गया है कि कोई भी एक पर्सन अगर एबेट करता है एक ऑफेंस को within the meaning of the bill itself, मतलब जो आपका भारतीय न्याय संहिता है उसके अंदर जितने आपके यहाँ पे क्राइम्स दिए हुए हैं उनके मीनिंग के विद इन में अगर कोई पर्सन किसी ऑफेंस के लिए एबेट करता है किसी को विदाउट और beyond India, abets the commission of any act in India, मतलब इंडिया के बाहर, मतलब आप मान लो बैठे थे कनाडा में या आप मान लो बैठे थे ब्रिटेन में, उससे मतलब नहीं है। आपने अगर यहाँ पे ऑफेंस को अबेट करा किसी इंसान को तो आप वहाँ पर ऐसे यहाँ पे लाइबल हो जाओगे एज if आप वो क्राइम इंडिया में ही कमिट हुआ। एग्जाम्पल देखिए इसका, ए था वो कंट्री एक्स में रिजाइड करता है, उसने बी को इंस्टिगेट करा कि भाई तू मर्डर कर दे यहाँ पे इंडिया के अंदर, ए भी जो है अबेटमेंट टू मर्डर के लिए यहाँ पे लाइबल सीधे सीधे होगा। इससे मतलब नहीं है कि वो इंडिया के बाहर था और ये था, जो भी एक्सट्रेडिशन ट्रीटी है जैसी भी है उसको वहाँ से वापस यहाँ बुलाया जाएगा इंडिया में और वहाँ पे उसको उस हिसाब से यहाँ पे सजा मिलेगी एज if उसने अबेटमेंट टू मर्डर कमिट यहाँ पे करा है, सीधा सीधा है। उसके बाद sexual intercourse by employing deceitful means. अब देखिए ये पूरा एक नया आपका ऑफेंस है, इसके अंदर क्या है, हुसोएवर बाय डिसीटफुल मींस, मतलब धोखाधड़ी से या making by promise to marry a woman, मतलब शादी का झूठा वादा करना, without any intention to fulfilling the same, मतलब बिना आपने वादा करा शादी का फिर आपका इंटेंशन था नहीं शादी फुलफिल करने का, और वहाँ पे आप and has sexual intercourse with her, sexual intercourse भी आपने करा उसके साथ, such sexual intercourse not amounting to offence of rape, मतलब रेप वहाँ पे नहीं था, मतलब हो सकता है उसे कंसेंट के साथ हो या बाकी चीजें हो, उस केस में यहाँ पे सजा का प्रावधान है कि imprisonment for either description of term that will be यहाँ पे टेन इयर्स का और लाइबल टू फाइन यहाँ पे रहेगा। ठीक है, मतलब अगर आप डिसीटफुल मीन्स के थ्रू या फिर आप प्रॉमिस करते हो कि किसी को शादी आप करोगे फिर उसके साथ आप सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाते हो जो कि नॉट अमाउंटिंग टू रेप है, तो आपको दस साल तक की सजा का यहाँ पे प्रावधान दिया गया है। उसके अलावा डिसीटफुल मीन्स का मतलब क्या है, कोई भी ऐसी फॉल्स प्रॉमिस जो कि आप एम्प्लॉय कर रहे हो जिसमें कि कोई एम्प्लॉयमेंट का आपने मान लो उसको वो किया कि तुमको मैं नौकरी पर रखूँगा या प्रमोशन कर दिया या बेसिकली, uh, इंड्यूसमेंट या, um, यहाँ पे, uh, आप समझ लो सप्रेसिंग ऑफ आइडेंटिटी की बात हो रही है या फिर कुछ भी उस तरीके का हो रहा है, उस तरीके के केसेस में यहाँ पर बताया गया एक्सप्लेनेशन का। इसका भी पूरा मेरे ख्याल से केस लॉज का भी पूरा इसमें अभी इसके अंदर पूरा ना जब एक बार यहाँ पे अभी इसका पूरा एक डिटेल वीडियो जो होता है वो अभी जब फ्यूचर में एक बार बिल कोडिफाई हो जाएगा तब हम लोग पूरा लेके आएंगे। अभी मैं आपको ऊपर ऊपर से बता दे रहा हूँ कि जो आपको जानना है वो क्या है। फिर अगला है आपका यहाँ पे गैंग रेप का। इसके अंदर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ऐड हुई है। ये वाला जो पोर्शन था ये तो आपका थोड़ा बहुत पहले से ही था कि हाँ भाई आईपीसी के अंदर से ये चीज लिया गया, लेकिन जो दूसरी चीज यहाँ पे इंपॉर्टेंट ऐड हुई है वो ये है कि where a woman under 18 years of age, ये ध्यान रखिएगा यहाँ पे तो ऐसी वुमेन की यहाँ पे बात हो रही है जो कि नॉर्मल है, मतलब आपका 18 से ऊपर की है या फिर वो, यहाँ पे अगर आप बेसिकली एक ऐसी वुमेन जो कि 18 से कम की, मतलब जो कि एक माइनर है, उसके साथ अगर मान लो रेप किया वन या मोर देन वन पर्सन ने जो कि कॉन्स्टिट्यूट या फिर एक्ट कर रहा है in furtherance of a common intention, each of those person जो कि यहाँ पे उस रेप के उसमें गैंग रेप के उसमें यहाँ पे है will will be deemed to be, मतलब यहाँ पे रेप का ऑफेंस उन्होंने कमिट करा है और उनकी जो पनिशमेंट है वो चेक करिएगा, लाइफ इंप्रिजनमेंट दिया गया है जो कि यहाँ पे remainder of person natural life साफ साफ लिखा हुआ है, ये नहीं है कि बीच में पार्डन कर दिया वो कुछ नहीं, पूरी रिमाइंडर लाइफ, मतलब अगर मान लो 20 साल का आदमी था तो जब तक मरेगा नहीं तब तक वो वहीं पे जेल में रहने वाला है, that is simple. और उसके अलावा विद डेथ यहाँ पे सीधे दिया हुआ है, पहली बार यहाँ पे डेथ का यूज हुआ है एज अ पेनल्टी रेप के केस में, बहुत बड़ी बात है, this has been done provided that जो ये आपका फाइन होगा यहाँ पे जो दिया जाएगा वो इतना रीजनेबल होना चाहिए कि जो मेडिकल एक्सपेंसेस है, जो रिहेबिलिटेशन है विक्टिम का वो हो पाए, प्रोवाइडेड फर्दर कि ये जो है जो भी फाइन इंपोज किया गया अंडर सेक्शन वो जो है विक्टिम को पे किया जाएगा। ये चीज यहाँ पे गैंग रेप वाला जो सेक्शन सेवेंटी है बिल का उसमें दिया हुआ है। उसके बाद अगला है हायरिंग, एम्प्लॉइंग और engaging a child to commit an offence. अब इसके अंदर क्या है कि कोई भी इंसान जो कि हायर करता है, एम्प्लॉय करता है या एंगेज करता है किसी भी पर्सन को below the age of 18 years, 18 साल से कम के किसी को उसको करता है टू कमिट एन ऑफेंस, कोई ऑफेंस कमिट करने के लिए आईपीसी के अंदर में उसको पनिश करा जाएगा विद आइदर डिस्क्रिप्शन और fine of the offence as if it was committed by the person himself. मतलब अगर मैं किसी बच्चे को एम्प्लॉय करता हूं कि तू भाई जाके किसी से ना चोरी करके आ जा, वो चोरी करके आ गया, तो जो पनिशमेंट होगी वो ऐसी होगी कि एज if मैंने ही वो चोरी का ऑफेंस कमिट करा है और मुझे वहां पे वो सजा दी गई है। सीधे सीधे यहाँ पे एक ये प्रोविजन बता दिया गया। इसके अंदर एक्सप्लेनेशन में क्या है, हायरिंग, एम्प्लॉइंग, एंगेजिंग और using child for sexual exploitation और pornography is covered within the meaning of this section. सीधा सीधा है, बहुत ही सिंपल सा सेक्शन है, ये हो गया। इसके बाद पनिशमेंट फॉर मर्डर। अब यहाँ पे देखिए मर्डर के अंदर ना एक अलग चीज थोड़ा सा ऐड किया गया है। यहाँ पे तो सिंपल सिंपल ये था ही पहले से अपना आईपीसी के अंदर थोड़ा सा दिया हुआ था। इसका जो दूसरा यहाँ पे है उसमें क्या है कि when a group of five और more persons acting in concert, ठीक, commits murder on grounds of race, caste, community, sex, place of birth, language, personal belief or any other ground, each member of cell जो आपका ग्रुप है उसको जो है पनिशमेंट होगी डेथ की, और विद इम्प्रिजनमेंट टू लाइफ और term that shall not be less than seven years and shall be liable to fine. ठीक है, डेथ, लाइफ इम्प्रिजनमेंट या फिर सात साल मिनिमम, उससे कम नहीं, उससे कम मिलेगा ही नहीं। अगर आप एक ऐसे उसमें ऑफेंस में हो जहां पे ग्रुप ऑफ फाइव और मोर ने कॉन्सर्ट में एकदम मिलकर मर्डर कमिट करा और उसका जो ग्राउंड था कि आपने रेशियल मान लो हो सकता है कि उसके बेस पे आपने करा कि ये बंदा मतलब कास्ट के बेसिस पे या रिलीजन के बेसिस पे या किसी बेसिस पे अगर आपने करा, सीधे सीधे डेथ की यहाँ पे वो दे दी गई है, सीधा सीधा। ये आपका इसका अगला वाला जो है वो है कॉजिंग डेथ बाय नेग्लिजेंस। अब ये इसमें कुछ नया यहाँ पे ऐड हुआ है, पहला वाला तो यहाँ पे था ही, इसको मैंने वो कर दिया। दूसरा वाला देखिए, whosoever causes death of any person by doing any rash or negligent act not amounting to culpable homicide, मतलब कल्पेबल होमिसाइड वहां पे नहीं हुआ और उसके बाद वो क्या करता है, वो एस्केप कर जाता है from the scene of crime, मतलब जो मौका वारदात से वहां से आप फरार हो गए, ठीक, या फिर वो पुलिस को या मैजिस्ट्रेट को वो चीज इंसिडेंट के तुरंत बाद रिपोर्ट नहीं करता है, उस केस में उसको पनिश करा जाएगा for the term that may extend to ten years and also be shall be liable to fine. ठीक, मतलब सिंपल से एग्जांपल है, कार आप चला रहे थे, कार चलाते चलाते आपने एक इंसान को ठोक दिया, वो इंसान मान लो मर गया, डेथ बाय एक्सीडेंट है, नेग्लिजेंस थी आपके पास, हो सकता है दारू पी की गाड़ी चला रहे थे। अब आप एकदम उसमें आ गए फियर में कि क्या होगा कैसे होगा, आप वहां से मौका वारदात छोड़ के भाग गए, आपने ना पुलिस को इन्फॉर्म करा ना आपने मजिस्ट्रेट को इन्फॉर्म करा, कुछ नहीं करा आपने, उस केस में आप इसमें लायबल हो इस पूरे सेक्शन के अंदर, यहाँ पे आपको दस साल तक की सजा हो सकती है, सीधा सीधा दिया हुआ है, ये आपका हो गया। उसके बाद ऑर्गेनाइज्ड क्राइम, अब ये जो पूरा आपका एक समझ लो प्लेथरा ऑफ यहाँ पे सेक्शन ऐड किए गए, इसके लिए पूरी सेपरेट वीडियो मुझे लानी पड़ेगी बिकॉज बहुत लंबा सेक्शन है, बहुत लंबा सेक्शन है। ऊपर ऊपर से मैं आपको चीजें यहाँ पे बता दूंगा। ऑर्गेनाइज क्राइम का एक सौ दस और एक सौ ग्यारह मेरे ख्याल से तीन सेक्शन है जो कि बहुत लंबे लंबे हैं उनके लिए। सबसे पहले यहाँ पे थोड़ा सा एक सौ नौ को देख लीजिए कि ऑर्गेनाइज क्राइम यहाँ पे है क्या, मोटी मोटी चीजें समझ लेते हैं, बाकी तो जितने भी वर्ड्स या फिर चीजें जो मैंने यहाँ पे हाईलाइट करी हैं वो करी है, उनकी पूरी पूरी डेफिनेशन क्लॉज यहाँ पे सेक्शन के अंदर नीचे में दिया हुआ है आगे, तो वो अभी हम लोग बाद में कभी वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। Any continuing unlawful activity, continuing unlawful activity मतलब चल रहा है जिसमें कि kidnapping, robbery, vehicle theft, extortion, land grabbing, contract killing, economic offences, cyber crimes, जिसमें कि आपके सीवियर कॉन्सिक्वेंसेज हैं, या फिर मान लो ट्रैफिकिंग ऑफ पीपल है, ड्रग्स इन्वॉल्व है, इलिसिट ग्रुप्स यहाँ पे गुड्स इन्वॉल्व है, सर्विसेज इन्वॉल्व है, वेपन्स इन्वॉल्व है, या फिर आपका ह्यूमन ट्रैकिंग का पूरा रैकेट है for the point of prostitution, या ransom for the effort of a group और individual acting in concert, singly और ज्वाइंटली। ये जितने वर्ड्स हैं सबका यहाँ पे अलग से पूरा डेफिनेशन क्लॉज है, पूरा अलग से समझाना पड़ेगा। Either member of a organised crime syndicate और on behalf of such syndicate by use of violence, threat of violence, intimidation, coercion, corruption and related activities और unlawful means to obtain direct और indirect material benefit including financial benefit shall constitute क्या? Organised crime. Simple as एक कंटिन्यूइंग ऑफेंस आप कर रहे हो, कंटिन्यूइंग ऑफेंस कितने सारे आपको बता दिए गए, उसके अंदर आप अगर कॉन्सर्ट में ज्वाइंटली या सिंगली उस काम को कर रहे थे जिसमें कि आप या तो एक क्राइम सिंडिकेट के अंदर मेंबर हो या फिर आप उसके बिहाफ पे कोई धंधा कर रहे थे जिसमें कि आपने वायलेंस का, थ्रेट का, इंटिमिडेशन का, कोअर्जन का, करप्शन का इस्तेमाल करा, और ये जितनी भी आप थे यहाँ पे आपको एक मटेरियल बेनिफिट हो रहा था जिसमें कि फाइनेंशियल बेनिफिट भी इन्वॉल्व हो सकता है, उसके अंदर it is called organised crime. Simple as that. इससे सटीक डेफिनेशन और कुछ हो नहीं सकती इसकी। ये हो गया। उसके बाद जो अगला है petty organised crime and organised crime in general, मतलब छोटे अपराध, बड़े नहीं, छोटे अपराध, उनकी बात करी गई है। अब देखो, any crime that uses general feelings, ठीक है, general feelings of insecurity among citizens, जनता के अंदर फीलिंग ऑफ इनसिक्योरिटी का इस्तेमाल, ठीक है, रिलेटिंग टू क्या, गाड़ी की चोरी, गाड़ी के अंदर से चोरी, डोमेस्टिक या बिजनेस के अंदर से मान लो कुछ वो निकाला गया, ट्रिक थेफ्ट, कार्गो यहाँ पे बेसिकली वो करा गया, अटेम्प्ट टू थेफ्ट हुआ, attempt to theft of personal property हुआ, मतलब बहुत सारी चीजें यहाँ पे कार्ड की सिमिंग हो गई, एटीएम के अंदर से मान लो वो हो गया, या फिर अनलॉफुल तरीके से पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम में से आप अनलॉफुल उसमें प्रोक्योर कर रहे हो, इलीगल सेलिंग ऑफ टिकट्स कर रहे हो, आप जो आपके नहीं होते आपके जो एग्जाम्स होते हैं, एग्जाम्स के अंदर अगर मान लो आप पेपर लीक करवा रहे हो उस तरीके का कुछ भी, या फिर इस तरीके का कोई भी आप ऑर्गेनाइज क्राइम कर रहे हो, तो भैया आपको क्या बोला जाएगा कि आप क्या कर रहे हो, एक पेटी ऑर्गेनाइज क्राइम कमिट कर रहे हो, पेटी ऑर्गेनाइज क्राइम। और इसके अंदर जो सेड क्राइम होगा उसके अंदर एक मोबाइल ऑर्गेनाइज्ड क्राइम ग्रुप या जो गैंग्स थे जिनका कि पूरा नेटवर्क था या फिर एक नेक्सस था, जो एंकर पॉइंट थे, लॉजिस्टिकल सपोर्ट था, वो पूरा का पूरा यहाँ पे एक पूरा रीजन के अंदर फैला हुआ होगा in a period of time. हो सकता है लंबे ड्यूरेशन का, हो सकता है छोटे ड्यूरेशन का, मतलब पूरा एक सिंडिकेट जो आपका है सेड क्राइम का, ये पूरा। अब इसके अंदर एक पूरा सेक्शन समझाने में बहुत टाइम लगेगा, इसके एक सेपरेट वीडियो हम लोग लेके आएँगे ऑर्गेनाइज क्राइम का, उसका आप वेट करिएगा प्लीज। ये मैंने आपको ऊपर ऊपर से थोड़ा सा बता दिया है। इसके बाद ऑफेंस इफ टेररिस्ट एक्ट, इसके अंदर क्या है, एक पर्सन जो कि एक टेररिस्ट एक्ट कर रहा है यहाँ पे इंडिया या फिर किसी फॉरेन कंट्री के अंदर में with the intention to threaten the unity, integrity and security of India, to intimidate general public और सेगमेंट देयर ऑफ, जनरल पब्लिक को या एक सेगमेंट जो है किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी का उसको करने का कर रहे हो, या पब्लिक ऑर्डर को डिस्टर्ब करने की कोशिश कर रहे हो by doing such an act, वो आपका टेररिस्ट एक्ट की कैटेगरी के अंदर थोड़ा बहुत आ सकता है। अब इसके अंदर ही पूरी डेफिनेशन क्लॉज है, उतना मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, पर मैं अलग से उसको एक दिन बताऊंगा वीडियो के अंदर। अगला, ये पूरा पूरा कंप्लीट ऑफेंस है, इसको मैं आपको पूरा बता रहा हूँ। Acts endangering the sovereignty, unity and integrity of India, ठीक है, इस पूरे एक्ट के अंदर सेडिशन हटाया गया है, ठीक है, ये लाया गया है। ये अब देखो क्या है, whosoever purposely or knowingly by words either written or spoken, by sign, by visible representation, electronic communication, financial means or otherwise, क्या करता है, excites or attempts to excite secession, armed rebellion। क्या एक्साइट करने की कोशिश कर रहा है, secession, armed rebellion, subversive activities और encourages a feeling of separatist activities, ठीक है, कि आप यहाँ पे कोशिश कर रहे हो देश को अलग करने की, देश की यूनिटी और इंटेग्रिटी को खत्म करने की, या फिर आप एंडेंजर कर रहे हो देश की सॉवरेनिटी को, यूनिटी को, उसके अंदर इंटेग्रिटी को, और या फिर आप इंडल्ज कर रहे हो किसी भी ऐसी चीज में, तो आपको क्या होगा, आपको इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ हो सकती है, या फिर वो चीज है सात साल तक की आपकी एक्सटेंड हो सकती है आपकी सजा, और उसमें आपको फाइन भरने का हो सकता है। अब ये वाला जो सेक्शन है मैंने आपको मोटा मोटी समझा दिया, इसके अगले वाला जो सेक्शन है वो आप थोड़ा सा देख लेते हैं। Attempt to commit suicide to compel or restraint exercise of lawful power, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे है सेक्शन, ये बिल्कुल नया आपका ऑफेंस यहाँ पे क्रिएट किया गया। देखिए, whosoever attempts to commit suicide, मैंने सुसाइड कमिट करने की कोशिश करी, किस इंटेंट के साथ, to compel or restrain any public servant from discharging his official public duty shall be punished with a simple imprisonment for term which may extend to one year or with fine or both or community service. सीधा सीधा है, आप यहाँ पे अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हो कि मैं सुसाइड कर लूंगा, मान लो कोई पुलिस अधिकारी आपको मान लो गिरफ्तार करने आ रहा है, या मान लो वो कुछ और मान लो, आ, हो सकता है कि आपकी प्रॉपर्टी सीज करने आ रहा हो, कुछ करने आ रहा हो, और आप वहां पे उसको रोक रहे हो या कंपेल कर रहे हो, उसको रिस्ट्रेन कर रहे हो, उसके जो उसका फंक्शन है उसको डिस्चार्ज करने से, तो आप क्या हो यहाँ पे लाइबल हो एक साल की सजा के लिए, जो कि एक्सटेंडेड है, मतलब सिंपल इंप्रिजनमेंट आपको हो सकती है। This is very simple, यहाँ पे ये हो गया। इसके बाद आखिरी जो आपका चीज है जो एकदम ऐड हुई है बढ़िया वाली, वो है आपकी स्नैचिंग। इसके अंदर क्या है, ये आपका सेक्शन तीन सौ दो है न्यू वाले बिल में। इसमें लिखा है कि theft is snatching.
If in order to commit theft the offender suddenly or quickly or forcibly seizes or secures or grabs or takes away from any person or from his possession any movable property. Simple as that. इस थेफ्ट आपका स्नैचिंग कब होगा? जब आप थेफ्ट कमिट कर रहे हो जहां पे ऑफेंडर बहुत ही सडनली या फिर बहुत ही क्विकली या फोर्सिबली या फिर सिक्योर uh, करता है या ग्रैब करता है, टेक अवे करता है फ्रॉम अ पर्सन कोई भी मूवेबल प्रॉपर्टी। जैसे मान लीजिए आ, आप मान लो सड़क पे चल रहे हो, आप, आप आपके हाथ में मोबाइल है, मोबाइल पे आप बात कर रहे हो, एक बंदा बाइक पे आया, हेलमेट पहना, उसने उठा के वो मोबाइल आपके हाथ से छीना, वो आगे निकल गया। दैट इज स्नैचिंग। फोर्सिबली आया, सीज ऐसे करा, एकदम सडनली या क्विकली सीज करा, निकल गया, स्नैचिंग, सिंपल एज दैट। इसके अलावा whosoever commits snatching shall be punished with imprisonment with either a term of 3 साल और shall be liable to a fine. Simple as that, liable to a fine होगा या वो होगा, इसका प्लेन एंड सिंपल है। अभी जितने मैंने सेक्शंस थे आपको मैंने जो एक ये हो सकता है कि जो बेरैक के पॉइंट ऑफ व्यू से जो जो इसमें इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो मैं समझा सकता था तो मैं बेस्ट ऑफ माई एबिलिटीज मैंने कोशिश करी है समझाने की। ये जो आपका पूरा वीडियो था ये आपको इंपॉर्टेंट इसलिए है बिकॉज यहाँ पे चांस है कि मे बी आपके पेपर के अंदर इससे जुड़े हुए यहाँ पे क्वेश्चंस वो लोग पूछ ले कि भाई थोड़ा सा बता दो कि इसका मतलब क्या है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या है या किस तरीके से ये वर्क करता है, तो आपको देखिए पता होना चाहिए। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के लिए मैं पूरा एक सेपरेट वीडियो लेके आऊंगा जिसके अंदर सेडिशन पहले वाला जो लॉ क्या था, बाद में क्या हुआ, उससे जुड़े हुए जो पूरा एक वो एरिया है ना, उसको मैं पूरा अलग से कवर करूंगा। इसके अलावा आईपीसी जो हो गया आपका एविडेंस लॉ, आपका सीआरपीसी के लिए मैं अलग लेक्चर यहाँ पे लेके आऊंगा। अपार्ट फ्रॉम दैट अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिए, और उसी के साथ I would like to take a goodbye for now and I wish you the very very best of luck for your success. Bye.